दोस्तों, बेल और पेरोल दोनों अलग अलग कानूनी शब्द हैं, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस भी होता है, परंतु बहुत से लोग बेल और पेरोल को एक ही समझते हैं। इसलिए आज के वीडियो में हम आपको बेल और पेरोल में होने वाले लीगल डिफरेंस के बारे में डिटेल से बताएंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, बेल एक अंग्रेजी शब्द है जिसे हिंदी में प्रतिभूति और उर्दू में जमानत कहते हैं। जमानत की बात वहीं होती है जहां अपराध होता है, अर्थात जब कोई व्यक्ति भारतीय कानून के अनुसार कोई अपराध करता है तो अपराध होने के बाद उस व्यक्ति की पुलिस द्वारा गिरफ्तारी होती है। जब व्यक्ति को पुलिस द्वारा अरेस्ट किया जाता है तो उसे पुलिस या कोर्ट के द्वारा कुछ शर्तों पर फ्री करना बेल कहलाता है। अर्थात संक्षेप में कहें तो जब किसी अपराध के आरोप में जेल में बंद ऐसा व्यक्ति जिसे सजा नहीं हुई हो या अपराधी घोषित नहीं हुआ हो, उसके कोर्ट केस का ट्रायल कोर्ट में चल रहा हो, ऐसा व्यक्ति जब जेल से छूटता है तो उसे बेल या जमानत कहते हैं। तो दोस्तों, जमानत एक प्रकार की गारंटी या आश्वासन होता है जिसमें उस व्यक्ति का परिचित, मित्र या रिश्तेदार एक प्रकार का आश्वासन लिख करके देता है कि कोर्ट ट्रायल के लिए हम व्यक्ति को निर्धारित तिथियों में कोर्ट में पेश करेंगे। तो दोस्तों, बेलेबल ऑफेंस होने पर पुलिस आरोपी को थाने से स्वयं जमानत दे सकती है, परंतु नॉन बेलेबल ऑफेंस में व्यक्ति को बेल मिलना या ना मिलना कोर्ट के विवेक पर निर्भर करता है। बेल मिलने से पहले तक व्यक्ति पुलिस कस्टडी में रहता है। पेरोल की बात करें तो पेरोल भी एक अंग्रेजी शब्द है जिसे हिंदी में कारावकाश अर्थात कारावास में अवकाश कहते हैं। ऐसा व्यक्ति जिसे कोर्ट से अपराधी घोषित किया गया हो, वह अपने अपराध की सजा जेल में काट रहा हो, उसे कुछ समय के लिए कोर्ट की अनुमति से जेल से आज़ादी दिलाना पेरोल कहा जाता है। अर्थात कह सकते हैं कि पेरोल सजायाफ्ता कैदी को मिलता है जिसे कोर्ट के माध्यम से उसके द्वारा किए गए अपराध की सज़ा मिल चुकी है और वह अपनी सज़ा को जेल में काट रहा है, तो उसके कुछ समय के लिए जेल से बाहर आने को पेरोल कहा जाता है। तो दोस्तों, बेल और पेरोल के डिफरेंस को संक्षेप में अगर जानें तो बेल आरोपी को और पेरोल सजायाफ्ता मुजरिम को मिलता है। बेल में आरोपी को पुलिस लाकअप या जेल से छोड़ा जा सकता है, परंतु पेरोल में सजायाफ्ता कैदी को सिर्फ जेल से कुछ विशेष कारण होने पर ही छोड़ा जा सकता है। और बात करें दोस्तों तो बेल कोर्ट केस के ट्रायल के लिए दी जाती है, वहीं पेरोल जजमेंट के बाद होती है। तो दोस्तों, आज की जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।